पूरा विश्व कोरोना वायरस से तबाह हो गया है। मानो दुनिया थम सी गई है। दुनिया के वो शहर जो कभी सोती नहीं थी, रात दिन जगमगाती रहती थी, आज वीरान है। पूरे शहर में सिर्फ सन्नाटा है और पता नहीं कि ये सन्नाटा कब खत्म होगा। जहां कोरोना की त्रासदी से दुनिया भर के लोग परेशान हैं, लॉकडाउन के कारण जहां देश की अर्थव्यवस्था को नुकसान हो रहा है, वहीं भारत की धार्मिक संस्कृति और अर्थशास्त्र की प्रमुख आधार गंगा जल की गुणवत्ता तेजी से सुधर रही है। प्रकृति फिर मानव के द्वारा दिए घाव भर रही है, वातावरण शुद्ध हो रहा है, जानवर और पक्षी रोड पर आकर नाच रहे हैं और नदियां साफ हो रही हैं। गंगा में रासायनिक कचरा नहीं जाने से वह लगभग 40 से 50 फीसदी तक स्वतः ही साफ हो
जैसा कि आप जान रहे हैं, आज कोरोना का प्रकोप काफ़ी तेज़ी से बढ़ता जा रहा है, जिसकी रोकथाम के लिए लोगों को घरों में रहने के लिए और सुरक्षित करने के लिए कहा गया है। आज तक गंगा जमुना का पानी कभी इतना शुद्ध नहीं रहा। उसका मेन कारण था प्रदूषण। प्रदूषण की वजह से काफ़ी गंदगी होती थी, जिसकी वजह से आज लोग यहाँ पे नहीं आ रहे हैं। आप देख रहे हैं चारों तरफ साफ़ सफाई भी है और गंगा जी का पानी और जमुना जी का पानी आप बिल्कुल धारा देख सकते हैं। और शाम के समय यहाँ पे इतना अच्छा वातावरण होता है कि माँ गंगा और जमुना जी की छल छल जो ध्वनि होती है, वो आप अपने कानों से आराम से और बढ़िया तरीके से आप उसको सुन सकते हैं, जो कि आज तक का कभी यहाँ का माहौल नहीं रहा है। और प्रदूषण को लेके भी काफ़ी सतर्कता बरती गई है और लोगों का यहाँ पे किसी प्रकार का आवागमन नहीं है। इसी को लेके पूरा पानी और जमुना जी, गंगा जी पूरा स्वच्छ और सुंदर वातावरण है। नाम बता दें अपना। रजनीश कुमार।
गई है। विशेषज्ञों की माने तो कानपुर से लेकर वाराणसी तक गंगा में सर्वाधिक रसायन उद्योगों को जाता है। लगभग पखवाड़ा भर बीतने को है और कारखानों की बंदी का लाभ गंगा की अविरल धारा को मिला है। दरअसल गंगा में रासायनिक कचरा उद्योगों को सीधे गिरता रहा है। अब ये उद्योग बंद होने से गंगा नदी में उद्योगों का वेस्ट केमिकल नहीं जा रहा है, जिसकी वजह से पूर्व की अपेक्षा गंगा अधिक साफ हो गई है। यह काफी शुभ संकेत भी पर्यावरण की दृष्टि से माना जा रहा है।
आज गंगा जमुना का जल बहुत ही साफ और स्वच्छ बह रहा है प्रयागराज में। जो पानी का प्रदूषण था, जो वातावरण ख़राब था, लॉकडाउन दरमियान में इधर दस ग्यारह दिन में पानी का वातावरण बहुत शुद्ध और बहुत निर्मल जल प्रयागराज में बह रहा है। गंगा जमुना सरस्वती तहजीब आज आप देखिए संगम तट को एकदम चमक रहा है, निर्मल जल और स्वच्छ जल एकदम गंगा जमुना का आज बह रहा है। और जैसे कि आप देखिए जाकर तीनों धारा तो गंगा जगह एकदम सफ़ेद धारा अलग बह रही है, हरी धारा जमुना जी की अलग बह रही है, सरस्वती जी हमारी तो विलुप्त है ही है। और पानी का वातावरण बहुत ही शुद्ध, बहुत ही आनंदमय जल इतनी समय हमारे संगम तट में प्रयागराज में है। अनंत पांडे।